सचिन पाइलेट के खुली बगावत आप कह सकते हैं और सचिन पाइलेट के शब्दों में उनकी नाउमीदी यहने उन्हें आप कोई उमीद नहीं है कि उनके साथ न्याय होगा सचिन पाइलेट की नाउमीदी या उमीद क्या थी पहले वो समझना जरूरी है सचिन पाइलेट लगातार मांग करते रहे कि गेहलोत ने वसुंदरा राजे सिंधिया के कारेकाल में हुए भ्रष्टा अचार के खिलाफ जाज नहीं करवाई हलाकि वो गैलोत का नाम नहीं लेते हैं वो बार-बार ये कहते हैं कि मैं पार्टी के खिलाफ नहीं हूँ लेकिन जनता को जवाब देना है बराल अब सचिन पाइलेट खुल कर सामने आ गए अशोग गैलोत पर सचिन पाइलेट ने जम कर हमले बोले है पत्रकारों से बाचीत करते हुए पाइलेट ने एक बड़ा एलान भी कर दिया है पाइलेट ने ये बड़ा एलान किया है कि वो एक यात्रा निकालने जा रहे हैं 11 मई को पाइलेट संगर्श यात्रा जनसंगर्श यात्रा निकाल रहे हैं सवा सो किलो मीटर की ये यात्रा है ब्रश्टा चार के खिलाफ पाइलेट ये पद यात्रा निकालेंगे अजमेर से जैपूर तक ये जनसंगर शियात्रा होगी सवा सो किलोमीटर की ये जनसंगर शियात्रा है और तीन साल में कोई कारिवाई नहीं हुई है उस उन मामलों पर जिनमें वसुंदरा राजेस इंदिया के कारिकाल में कथित तोर पर ब्रश्टा जैसा पाइलेट कहते हैं ब्रश्टाचार हुए थे कई बार उन्होंने चिठी लिखी अशोक गेलोत को या मुख्यमंत्री को लेकिन उस पर कोई कारिवाई नहीं की गई इनी सारी बातों को लेकर खुलकर मैदान में आ गये हैं सचिन पाइलेट असली मामला क्या है सचिन पाइलेट जिनके अध्यक्ष रहते हुए कॉंग्रेस सत्ता में आई तभी से लगातार ये मामला चल रहा था कि क्या सचिन पाइलेट मुख्यमंत्री बनेंगे या कॉंग्रेस में अब नेत्रित परिवर्तन की जरूरत महसूस की जा रही है सचिन पाइलेट से लगातार वादे किये गए और सचिन पाइलेट पार्टी के साथ बने रहा है देखिए जोती राधिति सिंधिया की तरह वो भी बीजेपी में जा सकते थे इस तरह की अटकले थी उसी दौर में जब मद्यप्रदेश में सरकार पलट रही थी लेकिन अशोग गैलोद अब राश्टी अद्यक्ष की दौर में आएंगे अशोग गैलोद पहुंच गए सोनिया गांधी के पास उन्होंने साफ कह दिया कि मैं विवश हूँ मैं मजबूर हूँ विधायकों के आगे मैं अद्यक्ष पत सुईकार नहीं कर सकता सोनिया गांधी अशोग गैलोद यही ताकत दिखवाना चाहते थे और यही बात अपनी मनवाना चाहते थे अशोग गैलोद जब दुबारा आ गये तो उसके बाद उनकी गाड़ी फिर से पटरी पर दोड़ने लग गई लेकिन बेपटरी हो गये सचिन पाइलेट जिनको उम्मीद थी कि आला कमान उनके साथ में हैं उन्हें अब नाउमीदी क्यों दिखाई पड़ रही हैं उनका कहना है जब सुनिया गांदी अध्यक्ष थी तब बात नहीं बनी तो अब कैसे बात बनेगी हम दिली तक बात रखाए हैं और सचिन पाइलेट ये बात बार बार कह रहे हैं कि हमन इस प्रेस कॉन्फरेंस के दौरान कहीं है सचिन पाइलेट के इन आरोपों से एक बात बहुत इसपष्ट हो गई है कि राजस्तान में सियासी घमासान बहुत तेज होने वाला है साल के अंत में राजस्तान में चुनाओ होने हैं कॉंग्रेस के लिए एक बहुत बड़ा कि साड़गाट के आरोप जो हैं वो एक अपरोख शुरूप से, सीधे-सीधे नहीं बोलते हैं, गहलोट का नाम नहीं लाते हैं, लेकिन अपरोख शुरूप से वो बहुत सारे गंबीर आरोप लगा देते हैं, वो ये कहते हैं कि वसुंदरा राजे सिंदिया के कारेकाल में जो कथित भष्टा चार हुए, उनकी जाँच अभी तक क्यों नहीं करवाई गई, आपको ये भी याद रखना चाहिए, कली मैंने एक रिपोर्ट आपको दिखाई थी, जिसमें क्या पाइलेट के आरोपों पर सहमती जताई गहलोट ने, ये क्यों को आ गया, गहलोट ये क कहते सुनाई दिये, कि हमारी सरकार बचाई थी, वसंदरा राज सिंदिया ने, ये बहुत बड़ा और जबर्दस बयान था, ये बयान सियासी सरगर्मियों को हवा दे गया, दरहसल इस बयान के तुरंट बाद वसंदरा राज सिंदिया को कहना पड़ा कि ये मेरे खिलाब बहुत बड़ी साजिश रची जा रही है, उनके बारे में कोई भी अच्छा शब्द अगर गहलोत कहे दें तो ये बड़ी साजिश माना जाएगा, और निशित तोर पर ये यूही नहीं बात करते करते कोई बात नहीं कह दी गई, वसंदरा राज सिंदिया को कमजोर करना चाते थे, या फिर पाइलेट की बगावत के मुद्दे को सामने लाना चाते थे, ये तो अलग बात है, लेकिन आला कमान को बड़ी मुसीवत में डाल दिया है राजस्तान के इन दोनों दिगज निताओंने, सचिन पाइलेट की अपनी राजनिती है, सचिन पाइलेट साथ थे, लेकिन परियापत अदाद में नहीं थे, आज भी उनकी सबसे बड़ी कमजोरी यही मानी जाती कि उनके साथ समर्थन तो है, लेकिन उतना नहीं है कि आज सरकार पलड़ दें, आला कमान के सामने यही समस्या है, एक तरफ अशोग गैलोज जैसे नेता है, पुरान इन दोनों के बीच में अब फैसला कौन ले? लियाजा राहूल गांदी ने कहा, जब भार जोड़ो यात्रा राजिस्तान में थी, कि हर पार्टी में होता है, हमारी पार्टी में भी थोड़ा बहुत होता है, उनसे प्रशन पूछे गए थे, आप सी उठा पटक के बारे मे क्या कहेंगे, लेकिन साथ ही साथ में एक बहुत इस पश्टर रणनीती कॉंग्रेस के आला कमान की समझ में आती है, कि आप असमें निपट लो, वो इसमें कुछ इंटरफर कर भी नहीं सकते हैं, आपने केसी वेडू गोपाल, जैराम, रमेश, मलिकार, जुन खर गे, और राजिस्तान की राजनीती वो नहीं है, यहां पर बाहर जो दिखता है, कि हमारे बड़े नेता जो कहेंगे, वो हम करेंगे, यह बात तो गेलोध भी कहते रहे, लेकिन किया क्या, नहीं किया न, और यही बात अप पाइलेट कह रहे हैं, कि असली गद्दारी वो थी जब अ अपमान किया गया सुनिया गांदी का, यह गदारी शब्द कहां से आया, गदार कई बार कहा गया है, गहलोध की तरफ से भी सचीन पाहलेट को, सचीन पाहलेट इस पर कहते रहे हैं, कि मेरी परवरिश ऐसी नहीं है, मैं इस तरह के शब्दों का इस्तिमाल नहीं करता तो साथ में रहते हुए एक पार्टी में बने रहते हुए सचिन पाइलेट और गहलोत के बीच ये कड़ी जुबानी जंग देखी गई है पहले भी अब खुल कर सामने आगए सचिन पाइलेट जन संगर्श यात्रा निकाल रहे हैं ये वो अंदाज है जो राहूल गांदी ने भारत जोड़ो यात्रा के दौरान दिखाया है भारत जोड़ो यात्रा की तरह क्या वो सबासो किलो मीटर की यात्रा जो निकालेंगे उसमें वो अपनी राजनितिक जमीन को मदबूत करना चाह रहे हैं और साथी साथ में एक बड़ा सवाल ये है कि ये किसके खिलाफ है क्या पाइलेट अपनी राजनीती अलग कर रहे हैं पाइलेट बीजेपी के साथ जाएंगे पाइलेट कॉंग्रेस में ही एक दबाव किस्टिती बना रहे हैं आला कमान का क्या समर्थन उनको हासिल है क्या शी उम्मीदी शब्द का इस्तिमाल करने के बाद ये तो समझा जा सकता है कि सचिन पाइलेट अब आर पार की लड़ाई के मूड में है। कर तो बीजेपी कॉंग्रेस के बीच में हैं लेकिन अगर कोई तीसरा धड़ा आता है जिसमें सचिन पाइलेट खुद हैं अनुमान बेनिवाल को मत बूलिया वो कह चुके सचिन पाइलेट का स्वागत करेंगे। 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 करेंगे।